नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्सट्रीम एडवेंचर इंडिया में। दोस्तों, आज की वीडियो उनके लिए है जो video editing करना सीखना चाहते हैं और जिन्होंने आज तक video editing कभी की नहीं है। ये बहुत ही आसान सॉफ्टवेयर है Beginners के लिए। मैं बात कर रहा हूँ wondershare का Filmora सॉफ्टवेयर। ये बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन है जिसका मैंने tutorial बनाया है। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, एक बात और कहना चाहता हूँ, ये थोड़ी वीडियो लंबी बन गई है क्योंकि मैंने सॉफ्टवेयर का हर पार्ट मैंने कवर किया है, तो मैंने बड़े डीपली इसको समझाया है। तो आप अंत तक ये वीडियो tutorial देखें ताकि आपको video editing करना बड़ी आसानी से समझ आ जाए। दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कीजिए और इंस्टॉल कीजिएगा। अगर आप चाहें तो wondershare Filmora की वेबसाइट पे भी जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने ऑलरेडी अपने लैपटॉप पे इंस्टॉल कर रखा है, तो हम अपने सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले इंटरफेस खुलेगा Filmora का, तो हम चलते हैं अपने कंप्यूटर पे। दोस्तों, wondershare Filmora का इंटरफेस खुल चुका है। ये हमारा इंटरफेस है। इसको मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूँ। ये है हमारी मीडिया लाइब्रेरी, सेकंड है हमारा प्रीव्यू विंडो, थर्ड है हमारा टाइमलाइन। इसी पे सारी एडिटिंग होगी। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं मीडिया लाइब्रेरी से। तो हम आ जाते हैं फर्स्ट पार्ट मीडिया का। इसी में हम अपनी सारी वीडियो को इंपोर्ट करेंगे और जो हमने एडिट करनी है। इसके अलावा हमारे पास कुछ सैंपल कलर्स हैं, कुछ सैंपल वीडियो हैं। और इसके बाद हम आ जाते हैं ऑडियो पार्ट। इसमें म्यूज़िक है जो आप अपनी वीडियो को देना चाहते हैं। तो थर्ड पार्ट पे हम आ जाते हैं टाइटल्स पे, टेक्स्ट पे। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट्स है हमारी video editing का, क्योंकि अगर हमने अपनी वीडियो में इंट्रो देना है तो हम अपने ओपनर्स का यूज़ करके इंट्रो बना सकते हैं। तो आपको सिर्फ उसमें अपने चैनल का नाम लिखना है या कुछ भी हेडिंग देनी है तो आप एडिट करके इंट्रो बना सकते हैं बहुत ही ईज़िली। उसके अलावा लोअर थर्ड यूज़ करके आप अपना नाम लिख सकते हैं, जैसे कि कोई भी लोअर थर्ड यूज़ करके आप जगह का नाम ले सकते हैं, उस प्लेस का नाम बता सकते हैं, अपना नाम बता सकते हैं। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हम Transitions पे। तो ये Transitions हैं जो दो वीडियो के बीच में यूज़ करके उसके इफ़ेक्ट को और भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारे हमारे पास Transitions हैं, कोई भी यूज़ करके आप अपनी वीडियो को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं।
तो नेक्स्ट हम चलते हैं Effects पे। तो ये बहुत सारे Effects हैं इसमें, जैसे कि हमारे पास कुछ फ़िल्टर्स हैं और इसके अलावा कुछ ओवरलेज हैं जो आप अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। ये सब ओवरलेज हैं और इसके अलावा कुछ यूटिलिटीज़ हैं, जैसे आपने बॉर्डर देना है या आपने क्रॉप का ऑप्शन करना है या इमेज मास्क लगाना है, तो ये सारे हमारे यूटिलिटीज़ हैं। इसके अलावा कुछ लट्स दिए गए हैं या इसको हम Color Correction भी कह सकते हैं। कुछ प्रीसेट्स कलर करेक्शंस हैं इसमें। तो ये हमारा इफ़ेक्ट का पार्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट है पूरी वीडियो में। तो नेक्स्ट चलते हैं एलिमेंट्स में। ये एलिमेंट्स पार्ट है, इसको मैं बहुत ही कम यूज़ कर सकता हूँ। इसमें कुछ मैं बता देता हूँ, जैसे आपने लव का कोई पार्ट दिखाना है तो आप ये एलिमेंट लगा सकते हैं। कोई शेप आपको दिखानी है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में आ जाता है Split Screen का पार्ट। आपने न्यूज़ देखी होगी या कोई भी टीवी देखा होगा जिसमें एक साथ तीन तीन स्क्रीन चल रही होती हैं, तो वो ये Effects हैं। इसको यूज़ कर सकते के आप एक साथ तीन तीन वीडियो चला सकते हैं अपना। तो ये हमारा मीडिया लाइब्रेरी का पार्ट हो गया है। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारा प्रीव्यू विंडो में। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, ये एक प्ले बटन है, एक स्टॉप बटन है, बैक फॉरवर्ड, और उसके अलावा हमारे पास कुछ एडजस्टमेंट है क्वालिटी, प्रीव्यू क्वालिटी करने के लिए। ये इम्पोर्टेंट है स्नैपशॉट। जैसे कि कोई भी आपके स्क्रीन पे कुछ भी आ रहा होगा तो उसका आप स्नैपशॉट ले सकते हैं, वही आपकी पिक्चर आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरह से। इसमें वॉल्यूम का है, कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर अपने विंडो को, प्रीव्यू विंडो को फुल स्क्रीन करना है तो यहाँ से भी कर सकते हैं। तो अब हम आ जाते हैं टाइमलाइन पे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी video editing का, इसी के अंदर सारी video editing होती है। फर्स्ट पार्ट है ये है मीडिया टाइमलाइन। तो इसमें हम मीडिया ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, अपनी वीडियो ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। तो यहाँ पे आप लॉक भी कर सकते हैं अपनी वीडियो को ताकि कोई उसमें चेंजेस ना हो। और ये है हमारा ऑडियो टाइमलाइन। यहाँ पे हम अपना म्यूज़िक ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे जो हमने वीडियो में देना है, तो उसको भी हम लॉक कर सकते हैं या वॉल्यूम को बंद भी कर सकते हैं। तो ये मल्टी लेयर्स टाइमलाइन है। आपने एक वीडियो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप की, उसके ऊपर एक और वीडियो डाल सकते हैं, उसके ऊपर एक और वीडियो डाल सकते हैं, एक टेक्स्ट डाला उसके ऊपर एक और टेक्स्ट डाल सकते हैं, उसके ऊपर एक और टेक्स्ट डाल सकते हैं। मल्टी लेयर्स हैं। तो जैसे एक म्यूज़िक डाला, उसके नीचे एक और म्यूज़िक डाल सकते हैं, उसके नीचे एक और म्यूज़िक, मल्टी लेयर्स हैं ये सारी टाइमलाइन। तो इसमें कुछ पार्ट्स हैं, जैसे प्रीव्यू बटन है, आप रेंडर प्रीव्यू कर सकते हैं, आपने जितना काम किया उसको देखना चाहते हैं तो बड़ी स्मूथ चलेगी, उसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या काम मेरा हो रहा है एडिटिंग का। ये एक मार्कर है, आपने कोई किसी भी टाइमलाइन पे जाके मार्क कर सकते हैं कि वहाँ से मैंने कुछ एडिटिंग का वर्क बाद में करूँगा, इसलिए आप निशान लगा सकते हैं मार्कर से। और ये है रिकॉर्ड ए वॉइस ओवर, आप एक्सटर्नल वॉइस भी दे सकते हैं यहाँ से, और एक पार्ट यहाँ आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा, ये रहा। आप रिकॉर्ड वॉइस ओवर यहाँ से भी दे सकते हैं और वहाँ से भी। यहाँ पे और भी तीन पार्ट हैं, जैसे रिकॉर्ड पीसी स्क्रीन, आप पीसी स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। रिकॉर्ड फ्रॉम वेबकैम, आपके लैपटॉप कंप्यूटर के वेबकैम से भी आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं, टाइमलाइन को बड़ा करना छोटा करना, ये आप यहाँ से कर सकते हैं। टाइमलाइन को बड़ा या छोटा कर सकते हैं यहाँ पे। और ये हमारा हो गया टाइमलाइन का पार्ट। तो इस तरीके से हम अपनी वीडियो को एडिट करेंगे इन टूल्स की हेल्प से। अब हम कुछ वीडियो को इंपोर्ट कर लेते हैं, तो मैं कुछ डेमो दिखा देता हूँ, तो हम सीखते हैं कि video editing कैसे करते हैं। हम मीडिया पार्ट में अपनी वीडियो को इंपोर्ट करेंगे, उसके लिए हमें यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं, यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं और फाइल पे जाके भी हम इंपोर्ट कर सकते हैं। तो मैं डबल क्लिक करूँगा, ये मेरे पास तीन चार Videos हैं, मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मेरे पास कुछ Videos आ गई हैं। अब मुझे कुछ पिक्चर्स भी चाहिए, तो मैं वो भी इंपोर्ट कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह एडिटिंग करके दिखा दूँ, आपको दिक्कत ना हो एडिटिंग में। तो ये मेरे पास चार पांच पिक्चर्स हैं, तो इनको भी मैंने इंपोर्ट कर लिया है। तो ये हमारे पास कुछ रॉ मटेरियल आ गया है एडिटिंग का। तो इसकी हेल्प से हम एक अच्छी सी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम एक वीडियो को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपनी टाइमलाइन पे इस तरह से, और इस पे आपसे पूछेगा कि आपको किस रेजोल्यूशन पे आपको ये वीडियो चाहिए। जिस रेजोल्यूशन पे हमारी रिकॉर्ड होगी वीडियो, उसी रेजोल्यूशन पे हम सेलेक्ट करेंगे। तो हम मैं थोड़ी टाइमलाइन को छोटा कर देता हूँ ताकि हमारी सारी वीडियो आपको इजीली नज़र आए। तो अब मैं एक और वीडियो ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा टाइमलाइन पे। तो इस प्रकार हमारी दो वीडियो आ गई टाइमलाइन पे। तो हमने सीखा है कि कैसे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं वीडियो को अपने टाइमलाइन पे। दोस्तों अब मैं वीडियो को ट्रिम करना बताऊंगा कि कैसे ट्रिम किया जाता है। कोई पार्ट आपको चाहिए, कोई पार्ट्स नहीं चाहिए। बीच में काफ़ी हमारी वीडियो वेस्ट होती है जिसको हम ट्रिम करना चाहते हैं, तो वो कैसे करेंगे। तो मैं वीडियो देख लेते हैं पहले।
दोस्तों
तो मेरा इस कुछ कुछ पार्ट मेरा वेस्ट है तो मैं इसको ट्रिम कर देता हूँ पहले। ये हमारा प्ले हेड है, जहाँ पे भी हम प्ले हेड रखेंगे वहीं से हमारी वीडियो ट्रिम होगी। तो मैं यहाँ पे ला के वीडियो को सिलेक्ट करूँगा और ट्रिम कर दूंगा वीडियो को। अब ये दो पार्ट में बट गई है। जो पार्ट आपको हटाना है उसको सिलेक्ट करेंगे और डिलीट कर देंगे तो वो हमारा पार्ट ख़त्म हो जाएगा। तो अब मेरे पास है ये वीडियो बची है। तो अगर हमें बीच से भी ट्रिम करना है तो क्या करना है, प्ले हेड जहाँ भी रखोगे वहीं से आप क्लिक करोगे तो वो आपका दो पार्ट में बन जाएगी वीडियो। ये देखिए ये दो पार्ट में होगी। अब मैं यहाँ से करूँगा, ये हमारी तीन पार्ट में होगी। अब बीच का हिस्सा उड़ाना है तो मैं सीधा डिलीट कर दूँगा। तो मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए ये कटिंग करी है। तो मैं वापस इसको अंडू कर देता हूँ इस तरह से। तो ये हमारा हो गया स्प्लिट का पार्ट। तो हमने स्प्लिट सीख लिया है कि किस तरह हमने स्प्लिट करना है। तो अब हम सेकंड पार्ट आएंगे। जो भी मेरी ये वीडियो है इसमें मैंने म्यूज़िक देना है तो वो कैसे देंगे। तो हम ऑडियो पार्ट खोलेंगे। इसमें हमारे पास 91 प्री सेट्स Filmora की तरफ से दिए गए हैं। तो उनमें से कोई भी आपको अच्छा म्यूजिक लगे तो वो आप सिलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। अगर आपका कोई पर्सनल म्यूज़िक है उसको हम इंपोर्ट कर लेंगे माई म्यूज़िक में। तो मुझे एक म्यूज़िक है, मैं उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ और इसको हम वीडियो जितनी हमारी है उस वहाँ तक सिलेक्ट कर देते हैं। बाकी हिस्से को वेस्ट को हम काट देते हैं, ट्रिम कर देते हैं। जो हमारा वेस्ट हिस्सा है उसको हम डिलीट कर देते हैं। तो अब हमारी वीडियो के बराबर म्यूज़िक हो गया है। दोस्तों हमारे पास टाइमलाइन पे अब वीडियो है और हमारा म्यूज़िक है। अब हम आते हैं टेक्स्ट वाले पार्ट पे। तो हमने अपनी वीडियो को कोई अच्छा सा इंट्रो बनाना है तो वो कैसे बनाएंगे। तो हमारे पास कुछ प्रीसेट्स हैं, ओपनर्स हैं, तो उनमें से एक सिलेक्ट करके हम उसको एडिट करेंगे। तो हम ये सिलेक्ट कर लेते हैं, ये काफ़ी अच्छा है। तो मैं ये फ्रंट पे वीडियो के ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। तो हमेशा इंट्रो हमारे स्टार्टिंग में होता है वीडियो के। तो मैं इसको अब एडिट करके दिखाता हूँ हमारा जो इंट्रो है। टेक्स्ट के दो तीन पार्ट्स हैं, जैसे ये फर्स्ट पार्ट बीच में दिया हुआ है, एक नीचे छोटा सा टेक्स्ट का पार्ट है। तो मैं पहले नीचे वाले पार्ट्स को एडिट करता हूँ। सबसे पहले जो भी पार्ट्स आपने एडिट करना है उसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं उसको कर्सर को सिलेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे जाके, जैसे मैं लिख देता हूँ राजस्थान टूर। तो अब हमें इसके साइज़ को बढ़ाना है तो वो भी हम एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे साइज़ पे और हमारे लैपटॉप का अप डाउन जो की होती है उसको हम बढ़ा देंगे, डाउन करेंगे तो बढ़ जाएगा। और हम इसका फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, हम की से जो अप डाउन की को आगे पीछे करके हम इसका फ़ॉन्ट चेंज कर देंगे। ये हमारा फ़ॉन्ट भी चेंज हो गया। अब मैंने इसको कलर करना है तो वो कैसे करूँगा, तो ये मेरे पास कुछ प्रीसेट्स हैं वो मैं लगा देता हूँ यहाँ पे। प्रीसेट्स कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ये हमारा प्रीसेट्स हो गया। और इसके बाद आप इसको एनिमेट भी कर सकते हैं, तो कोई भी आप एनिमेट कर सकते हैं। हमारे पास कुछ प्रीसेट्स एनिमेट है, ये भी मैं सिलेक्ट करके ओके कर दूँगा। ये हमारा पार्ट सिलेक्ट हो गया। अब हम इसको एडिट करेंगे इस पार्ट को। तो फर्स्ट जो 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 सिलेक्ट करते जाएंगे वो पार्ट आपका एडिट होता जाएगा। मैंने सिलेक्ट किया ये पार्ट। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सट्रीम, सेकंड पार्ट सेलेक्ट करके लिखते हैं एडवेंचर, और थर्ड पार्ट सेलेक्ट करके लिखते हैं इंडिया। तो ये हमारे एडिट हो गए, लेकिन इसमें हमारा बॉक्स से बाहर चला गया। तो इसको कैसे एडजस्ट करेंगे, तो मैं एडवांस का ऑप्शन चूज़ करूँगा और जो हमारा बॉक्स को सिलेक्ट करूँगा और इसको एडजस्ट कर दूँगा हमारे बॉक्स को आगे पीछे करके। ये हमारा बॉक्स एडजस्ट हो गया। तो इस तरह से हम ना अपना कोई भी नाम लिख सकते हैं, अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं या कुछ भी नाम लिख सकते हैं। तो इसको आप कलर भी कर सकते हैं, आप या तो प्रीसेट कलर यूज़ कर सकते हैं या फिर आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ, जो जो सिलेक्ट करता जाऊँगा वो आपके कलर्स कस्टमाइज होते जाएंगे। मैं पहला सिलेक्ट करता हूँ एक्सट्रीम, तो यहाँ पे कलर्स का ऑप्शन दी हुई है, तो हम सिलेक्ट करेंगे इसको, मोर पे जाएंगे तो ये हम मैंने सिलेक्ट कर लिया एक ऑरेंज और वाइट रहने देते हैं एडवेंचर को, इंडिया को हम कर देते हैं ग्रीन और हम ओके कर देते हैं। तो ये मेरा इंट्रो तैयार हो गया है। मैं चला के दिखा देता हूँ, ये इस तरह से चल रहा। लेकिन इसमें अब म्यूज़िक देना है तो मैं इसको स्वाइप कर दूंगा थोड़ा आगे और पीछे से मैं बढ़ा दूंगा म्यूज़िक को, तब हम चला के देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारा हो गया टेक्स्ट पार्ट, लेकिन अभी आपने ये इंट्रो पार्ट हो गया। अब मैंने जो ये मेरा प्लेस है जहाँ से मैं शुरू कर रहा हूँ वीडियो, अब इसकी मैं प्लेस बताना चाहता हूँ या मैं नाम लिखना चाहता हूँ तो वो कैसे लिखूँगा। उसके लिए मेरे पास है लोअर थर्ड, तो मैं एक लोअर थर्ड सेलेक्ट करूँगा, ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूँगा उस प्लेस पे जहाँ पे मैंने लिखना है, वो शो करना है। तो डबल क्लिक करके ही हमारी एक विंडो कर शुरू खुल जाएगी एडिटिंग की। तो उस पर मैं लिख दूँगा जयपुर पेट्रोल पंप। ये जयपुर पेट्रोल पंप था हमारा, तो मैंने लिख दिया। अब इसको मैं कलर ग्रेड भी करना चाहता हूँ तो मेरे पास कुछ प्रीसेट्स हैं, मैं उसको Color Correction कर दूँगा। मैंने सेलेक्ट किया प्रीसेट और इसको मैं एनिमेट कर दूँगा किसी भी एनिमेशन से।
और ये हमारा टेक्स्ट पार्ट हो गया पूरा। तो मेरा इंट्रो हो गया और मेरा लोअर थर्ड हो गया, जिससे मैंने अपनी वीडियो को बहुत ही शानदार लुक दे दिया है। तो हमारा ये हो गया टेक्स्ट पार्ट जो हमने सीखा है अभी। तो अब हम आ जाते हैं Transitions पे। जो हमारे पास दो वीडियो है, एक वीडियो ख़त्म होकर दूसरी वीडियो शुरू होती है तो एकदम चेंज हो जाती है, लेकिन उसको अट्रैक्टिव कैसे बनाएं, तो उसके बीच में हम ट्रांजिशन लगा देंगे कोई भी। जैसे कि मैं रैप Zoom लगा देता हूँ दो वीडियो के बीच में ये Transitions. तो अब हम देखते हैं कि ये कैसे हमारे को देख, देखने को मिलेगी इसका इफ़ेक्ट्स। ये देखिए बहुत ही शानदार। तो मान लो अगर मैं दूसरी ट्रांजिशन चाहता हूँ तो उसी ट्रांजिशन के ऊपर मैं ये नई ट्रांजिशन लगा दूंगा तो ये ट्रांजिशन चेंज हो जाएगी इस तरह से। तो ये हमारी ट्रांजिशन पार्ट हो गया हमारा। तो हम आ गए हैं अब Effects पे। अब हम सीखेंगे Effects कैसे यूज़ करें अपनी किसी भी वीडियो में। तो हम पहले वीडियो को सेलेक्ट करेंगे अपनी। हमारे पास इस Effects में बहुत सारे फ़िल्टर्स हैं, हमारे पास 163 फ़िल्टर्स हैं, उसके बाद हमारे पास ओवरलेज हैं और उसके बाद हमारे पास यूटिलिटीज़ हैं और लट्स हैं। तो पहले देखते हैं हम फ़िल्टर्स कैसे हमारी वीडियो को इफ़ेक्टिव करते हैं। तो मैंने अपनी वीडियो को सिलेक्ट किया और मैं पहले स्टार्टिंग वाला सेवेंटीज़ वाला लगा लेता हूँ। ये सेवेंटीज़ का फ़िल्टर है, ये 1977 का फ़िल्टर है, ये अनदर न्यू फ़िल्टर्स हैं। तो इस तरीके से हम अपने वीडियो में फ़िल्टर दे सकते हैं। जो फ़िल्टर चाहिए आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है वीडियो पे अपनी और उसको स्वैप कर देना है लास्ट तक, जहाँ तक आपको चाहिए होगा। ये आप पूरी वीडियो पे लगा सकते हैं इसी तरह से, और जो चाहिए वही आप ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। ये तो मैं आपको दिखाने के लिए अलग-अलग फ़िल्टर्स बता रहा हूँ। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो अब हम आते हैं ओवरलेस पे। तो हमारे पास कुछ ओवरलेस हैं, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ। वीडियो को सिलेक्ट करूँगा और ओवरलेस मैं दिखा दूँगा आपको। ये देखिए, ये हमारे पास कुछ ओवरलेस हैं जो हम किसी भी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरलेस हो गया। अब हम आते हैं यूटिलिटी पे। यूटिलिटी पार्ट बहुत ही काफ़ी शानदार है। इसमें क्या होता है कि अगर आपने बॉर्डर देना है तो मैं वीडियो को सिलेक्ट करूँगा पहले और फिर मैं बॉर्डर पे जाऊँगा। बॉर्डर को सिलेक्ट किया तो ये देखिए हमारी वीडियो पे बॉर्डर आ गया। ये पिक्चर्स पे हम बॉर्डर लगाएंगे तो बहुत शानदार लगते हैं। और इसके अलावा हम इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। ये मैं वीडियो पे ले आया और मैं डबल क्लिक करूँगा इसको तो हमारे पास एक विंडो खुलती है। ये इसमें कई तरह के हमारे पास मास्क हैं। ये देखिए, ये देखिए, डिफरेंट डिफरेंट शेप के हमारे पास मास्क हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये मास्क भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं ये डिलीट कर देता हूँ। इसके अलावा हमारे पास मौसिक है, ये ये बहुत ही शानदार है, बहुत ही यूज़फुल है। ये किसी भी एरिए को आपको ब्लर करना हो, जैसे ये कोई चीज़ मैंने ये पीछे कार छुपानी है तो मैंने यहाँ पे लगा दिया, इसका पूरा पार्ट मैंने छुपाना है तो इसको मैं एडजस्ट कर दूँगा, बड़ा कर दूँगा, ये पार्ट आपका हाइड हो गया। तो इस तरह मैं दो तीन लेयर आप लगा सकते हैं किसी भी इफ़ेक्ट की, किसी भी वीडियो की, किसी भी पिक्चर्स की। तो मैं इसके ऊपर चाहे जितनी मर्ज़ी लेयर लगाऊं, तो इस तरह से हम आगे आगे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं अपने Effects को। तो ये पार्ट हो गया आपका मौसिक का, जिस अगर आपने अपने पार्ट को हाइड करना है कुछ, तो मैं इसको बैक कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ। तो ये हो गया हमारा पार्ट। तो अब मैं आता हूँ फेस ऑफ पर। बहुत ही बढ़िया हमारे पास इफ़ेक्ट है ये फेस ऑफ का। ये मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और मैं ऑन चालू करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये हमारी पिक्चर का फेस को ऑफ कर देता है। आपके मूवमेंट के हिसाब से ये चलेगा, जहाँ जहाँ आपका फेस मूव करेगा आपका। तो फेस ऑफ पे मैं डबल क्लिक करूँगा तो हमारे पास कुछ इमोजीज आ जाएंगे। अगर आप चेंज करके उस पर यूज़ करना चाहते हो इस पर अपने फेस ऑफ पे, तो ये भी काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट है हमारे पास यूटिलिटी में, आप कहीं कैसे भी यूज़ कर सकते हो। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने सेलेक्ट किया और ये डिलीट कर दिया। तो हमने सीखा यूटिलिटी, काफ़ी बढ़िया फीचर्स हैं हमारे पास, Effects हैं। अब मैं लट्स दिखा देता हूँ। हमारे पास ये Color Correction वाले लट्स हैं। ये अपनी मूवी वीडियो को Color Correction करने के लिए हम यूज़ करेंगे। ये देखिए, ये सभी different different type of colours हैं। ये देखिए कितने सारे कलर्स हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। टोटल 26 कलर्स दिए गए हैं अपनी वीडियो को Color Correction के लिए। तो हमारा ये हो गया इफ़ेक्ट का पार्ट ख़त्म, और हमने सीखा कैसे इफ़ेक्ट को हमने वीडियो में यूज़ करना है। तो अब हम चलते हैं एलिमेंट्स पे। तो आप अपने वीडियो में एलिमेंट्स भी दे सकते हैं। अगर कोई आप लव के वीडियो बना रहे हैं, लव पार्ट बना रहे हैं, तो आप लव का एलिमेंट यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये है, ये मैं अपनी वीडियो में ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा, ये देखिए, तो ये हमारे वीडियो के ऊपर आ गया। तो हम इसको अब एडजस्ट कर सकते हैं और रीसाइज़ कर सकते हैं। हमें कहीं भी इसको प्लेस कर देंगे।
जैसे मैंने ये एडजस्ट कर दिया है, कॉर्नर पे प्लेस कर दिया है, तो ये हमारा कितना अच्छा लग रहा है ये एलिमेंट्स। तो इस तरह से हम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमारे पास छः तरह के लफ्ज़ के एलिमेंट्स हैं, उस उसी हिसाब से हमारे पास जर्नी है। कोई जर्नी की वीडियो बना रहा है तो वो आप यहाँ से जर्नी का एक एलिमेंट यूज़ कर सकते हैं। बैजेस है हमारे पास, कोई बैजेस भी लगा सकते हैं। और ये ट्यूटोरियल्स, ये मैं काफ़ी जगह यूज़ करता हूँ अपनी Videos में। ये जैसे एरो का मैं एक दिखा देता हूँ आपको, एरो कैसे यूज़ करना है। ये अगर हम एरो एक लगाया हमने, तो अब हम इसको रीसाइज़ करेंगे एरो को, जहाँ पे भी हमने इसको हाईलाइट करना है तो हम इसको रीसाइज़ कर सकते हैं, इसका डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, किसी भी डायरेक्शन में इसको कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए, और हम ये देखिए, तो इसके साथ हम टेक्स्ट भी लिख देंगे तो ये डायरेक्शन पता चल जाएगी, बहुत ही अच्छा इफेक्ट आएगा हमारी वीडियो पे। तो ये हमारा हो गया एलिमेंट पार्ट। तो काफ़ी सारे हमारे पास एलिमेंट्स हैं, तो कुछ इमोजीज़ हैं, वेब्स हैं हमारे पास। तो जैसे ये हमने अपनी वीडियो में देना है कि हम आप हमारे वीडियो को लाइक करें, तो ये इस तरह से हम इसको रिसाइज़ कर देंगे, छोटा सा कर देंगे, रिसाइज़ करके हम इसको रिसाइज़ कर देंगे, छोटा बना के, और इसको साइड में लगा देंगे ताकि हमारे वीडियो को लाइक करें लोग। इस तरह हमने एलिमेंट्स को यूज़ करना है। तो ये हमारा हो गया एलिमेंट्स का पार्ट। डिलीट कर देता हूँ तीनों एलिमेंट, सबको सिलेक्ट करके आप डिलीट कर दीजिए। तो हमारे पास लास्ट बचता है हमारा Split Screen. दोस्तों आपने न्यूज़ देखते होंगे, आप टीवी देखते होंगे, तो उसमें एक साथ पांच-पांच लोग स्क्रीन शेयरिंग कर रहे होते हैं, तो वो यहीं से होता है, Split Screen से। तो मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ हमारी वीडियो टाइमलाइन पे, मीडिया टाइमलाइन पे। तो अब इसको आप जितने मर्जी मिनट आगे बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, जितना भी आपको रिक्वायरमेंट है। ये मैंने लगा दिया है यहाँ पे। अब मैंने इसमें अपनी वीडियो को सिलेक्ट करना है, तो आप अपनी चॉइस की कोई भी चार वीडियो इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ वीडियो। तो मैंने चार वीडियो सिलेक्ट कर दी। अब मैं चला के दिखाता हूँ, ये देखिए। तो एक साथ चार चार वीडियो हमारी प्ले हो रही हैं और हमारी वीडियो बहुत ही शानदार जो इफ़ेक्ट आ रहा है, वो बहुत ही बढ़िया इफ़ेक्ट आ रहा है। अगर आप कोई इंट्रो बना रहे हैं तो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं Split Screen का। तो इस तरीके से Split Screen यूज़ होती है हमारी video editing में। तो, तो ऊपर के सारे पार्ट्स मैंने आपको बता दिए हैं। अब नीचे के मैं कुछ बता देता हूँ पार्ट्स जो आपके यूज़फुल हैं। तो जैसे अंडू रीडो मैंने बता ही दिया, डिलीट, स्प्लिट का पार्ट। तो ये है हमारा क्रॉप एंड Zoom का। तो मैंने ये सिलेक्ट, कोई भी आप वीडियो का पार्ट सिलेक्ट करो, उस पर क्रॉप एंड Zoom को आप क्लिक करोगे तो ये विंडो खुल जाएगी क्रॉप की। तो मैं इसको जितना क्रॉप करना है उसको रिसाइज़ कर दूंगा। ये पार्ट मुझे क्रॉप करना है और उसके साथ साथ आप पेन Zoom भी कर सकते हैं। तो मैं पेन Zoom सिलेक्ट कर लूँगा, पेन Zoom को, और ओके कर दूँगा। तो ये हमारा पार्ट, हमारे जो वीडियो है क्रॉप भी होगी, ये मैं देख लीजिए, और पैन एंड Zoom भी होगी, ये देखिए। तो इस तरीके से crop and pan and zoom कर सकते हैं अपनी वीडियो को या अपनी पिक्चर्स को। तो अब हम आते हैं नेक्स्ट पे। ये है हमारा बहुत ही बढ़िया टूल है हमारे पास, जो आपकी वीडियो को स्लो कर सकता है, फास्ट कर सकता है, या फ्रीज फ्रेम कर सकता है, या रिवर्स कर सकता है। तो मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं अपनी वीडियो को चार पांच पार्ट में स्प्लिट कर देता हूँ ताकि आपको सारे इफेक्ट एक साथ मैं लगा के दिखा दूँ। चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ एक पार्ट और इसको मैं करता हूँ फास्ट। तो मैं इसमें two time, four time, eight time, twenty time, fifty time, hundred time fast मैं वीडियो को कर सकता हूँ। तो मैं करता हूँ फोर टाइम। ये फर्स्ट वाला पार्ट मेरा हो गया फोर टाइम। तो अब हम करेंगे सेकंड वाले पार्ट को स्लो। ये मैं जाऊंगा स्लो पे और हाफ पे करके ये आपकी वीडियो होगी स्लो। लेकिन इसके लिए आप हाई, जितना हायर फ्रेम रेट होगा उतनी आपकी वीडियो बढ़िया स्मूथली चलेगी स्लो में। तो हाई फ्रेम रेट चाहिए आपके लिए इसके लिए। तो अब इसको मैंने करना है रिवर्स, तो मैं रिवर्स का कर दूंगा। ये मेरी होगी वीडियो रिवर्स। लास्ट वाले को हम करते हैं फ्रीज फ्रेम। तो पहले सिलेक्ट करेंगे और हम इसको कर देंगे फ्रीज फ्रेम। देखिए डबल क्लिक करना पड़ेगा फ्रीज फ्रेम के लिए। पहला पार्ट हमारा हो गया फास्ट, फिर स्लो हो गया, फिर रिवर्स हो गया और ये फ्रीज फ्रेम हो गया। मैं अब दिखा देता हूँ आपको एक एक करके चला के। ये फर्स्ट पार्ट है हमारा पहले फास्ट का, अब ये स्लो वाला, अब ये स्लो चल रहा है। अब मैं रिवर्स वाला दिखा देता हूँ आपको। ये, ये आपका रिवर्स है। अब आपका आएगा फ्रीज फ्रेम। ये आप पाँच सेकंड के लिए आपकी वीडियो फ्रीज होगी है। जैसे ही पाँच सेकंड शुरू ख़त्म होंगे तो आपकी वीडियो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये पार्ट हमारा हो गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा, fast, slow, reverse and freeze. तो ये नेक्स्ट आ जाते हैं हम ये हमारा Color Correction का पार्ट है, हम अपनी वीडियो को कलर करेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने पहले बता दिया, हमारे Effects में भी काफ़ी लट्स दिए हुए हैं, उससे भी कलर करेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास कुछ प्रीसेट्स हैं, जैसे ये कूल है, वीडियो आपकी कूल शो करेगी, कूल मैक्स और वार्म मैक्स, जैसे बूस्ट कलर करने हो, शेडो डिटेल, ब्राइटन, और इसके अलावा मेरे पास कुछ फेवरेट हैं जैसे जंगल और फिल्म स्टॉक, मिशन इम्पॉसिबल, ये लट है, ब्राइटन, बूस्ट कलर। तो इस तरह से आप अपनी वीडियो को कलर करेक्ट कर सकते हैं और आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपने कलर्स को। अगर आपको ज़्यादा कलर्स की नॉलेज है तो आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं, लेकिन प्रीसेट से आपका पूरा काम चल जाएगा। तो ये हमारा हो गया कलर्स का। तो ये लास्ट पार्ट है हमारा एडिटिंग पार्ट। तो मेनली जो इसमें यूज़ होने वाले का हमारे पास टूल्स हैं, ये है कंपोजिटिंग का, जिसमें हम यूज़ करके अपनी वीडियो में वाटरमार्क दे सकते हैं। एक है स्टेबलाइजेशन, आपकी वीडियो काफ़ी शेक कर रही है तो आप इसको सिलेक्ट करके अपनी वीडियो को स्टेबलाइज भी कर सकते हो। और उसके बाद है क्रोमा की। क्रोमा की भी बहुत ही शानदार है। आपका Green Screen जो इफ़ेक्ट है वो क्रोमा की से ही हम यूज़ कर सकते हैं। लेंस करेक्शन, जितने भी गोप्रो है इसमें रिकॉर्डिंग फिश आई रिकॉर्ड होती है तो आप उसको लेंस करेक्शन भी कर सकते हैं। और ड्रॉप शेडो और ऑटो एनहेंस, ये कलर्स के लिए होते हैं, इसके हमारे रिक्वायरमेंट नहीं है। हमारे पास ये चार बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कंपोजिटिंग हम सीख लेते हैं, कंपोजिटिंग कैसे करेंगे। जैसे कि हमने इस वीडियो में हमने वाटरमार्क देना है तो वो कैसे देंगे, तो हम मीडिया में जाएंगे, हमारे पास कुछ पिक्चर्स हैं मेरे जिसको वाटरमार्क दें, तो आप किसी भी पिक्चर से वाटरमार्क दे सकते हैं, कोई भी पिक्चर से। मैं एक ले लेता हूँ, तो ये हम लगा देते हैं फ्रंट पे कहीं पे भी, और इसको हम स्वाइप कर सकते हैं लास्ट तक, जहाँ तक आपने वाटरमार्क देना है। जैसे हमने पूरी वीडियो में देना है तो वाटरमार्क, जैसे इसको मैं Zoom टू फिट कर लेता हूँ टाइमलाइन को, ये मैंने लास्ट तक दे दिया जहाँ तक हमारी वीडियो है। अब इसको हम एडजस्ट करेंगे, डबल क्लिक करके रिसाइज़ करेंगे। ये मैंने रिसाइज़ कर लिया और किसी भी कॉर्नर पे मैं इसको लगा दूंगा, एडजस्ट कर दूंगा, यहाँ पे लगा दिया। तो एक बात और है कि जैसे मैं यहाँ पे स्प्लिट करता हूँ इसको यहाँ से इस पार्ट से, तो इसके बाद मैं इसका डायरेक्शन भी चेंज कर सकता हूँ। यहाँ तक तो हमारी पुराने वाले डायरेक्शन पे रहेगी जो हमने स्प्लिट से पहले, ये देखिए, और इसके बाद हमारा डायरेक्शन चेंज हो गई है। तो इस हिसाब से हम डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हैं कभी भी। तो मैं इसको पहले दिखा देता हूँ आपको वाटर मार्क बना के। तो हम अपने कंपोजिटिंग को ऑन करेंगे, खोल लेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें जो ओपेसिटी है उसको हमने लो करना पड़ेगा, ये देखिए, और ये हमारा वाटरमार्क इफ़ेक्ट आ गया। जो भी आपको के लिए अच्छा लगे उतनी आप डाउन कर लीजिए ओपेसिटी और ओके कर लीजिए। तो ये हमारा वाटरमार्क इफ़ेक्ट लागू हो गया ये।
तो ये हमारा वाटरमार्क इफ़ेक्ट आ गया है हमारी वीडियो में। तो दोस्तों अब मैं Green Screen इफ़ेक्ट बता देता हूँ हमारी वीडियो में कैसे यूज़ करना है। तो मेरे पास कुछ Green Screen Videos हैं, मैं उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ अपने टाइमलाइन पे। तो Green Screen का एक नियम है कि वो हमेशा अपर लेयर पे ही हमेशा Green Screen को आप लगाना पड़ेगा, जो उसके नीचे का आपको पार्ट दिखाना है। तो तो अब हमारे को नीचे वाली वीडियो नहीं नज़र आ रही, तो क्या करना है, हमने Green Screen वीडियो को डबल क्लिक करना है तो एडिटिंग वीडियो विंडो खुल जाती है। तो हम क्रोमा की को क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, तो ये देखिए आपका Green Screen ख़त्म होगा। अब इसको एडजस्ट करेंगे ताकि हमारी क्लियरिटी वीडियो की आ जाए, ये क्लियर होगी हमारी, तो ओके कर देंगे। तो ये हमारा Green Screen इफ़ेक्ट आ गया। इसके अलावा हम जो क्रोमा की का दूसरे कलर में भी यूज़ कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ आपको। अगर आपको कोई ब्लैक पार्ट हटाना है या वाइट पार्ट हटाना है तो वो कैसे हटाएंगे वो मैं दिखा देता हूँ। तो मैं ये एक ब्लैक और वाइट पार्ट दोनों मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। अब इसमें मुझे वाइट पार्ट हटाना है तो कैसे करूँगा, मैं पहले सिलेक्ट करूँगा और मैं क्रोमा की को सिलेक्ट कर दूँगा और यहाँ पे एक ब्रश का निशान है, इसको सिलेक्ट करना है। वाइट पार्ट पे आप क्लिक करेंगे तो आपका वाइट पार्ट छूमंतर हो जाएगा। अगर दोबारा जाके अगर मुझे ब्लैक पार्ट ख़त्म करना है तो मैं वापस ब्रश पे जाऊंगा और ब्लैक पार्ट पे मैं क्लिक करूंगा तो ब्लैक पार्ट गया। तो ये ब्रश का कमाल है, ये बड़ा ही शानदार इफ़ेक्ट है हमारे पास क्रोमा की का। तो इस तरीके से हम क्रोमा की को यूज़ करेंगे। जो हमने एडिटिंग की है इसको हम कैसे एक्सपोर्ट करेंगे कि हमारा फाइनल रिजल्ट अच्छा मिले। तो हमारे पास एक एक्सपोर्ट का ये बटन दे रखा है, तो इसको मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो एक विंडो खुल जाएगी। तो हमारे पास कुछ फॉर्मेट्स हैं, तो एम पी फोर में ही आपने वीडियो को सेव करना है हमेशा। अगर आप डायरेक्ट यूट्यूब पे अपलोड करना चाहते हैं तो उसकी भी ऑप्शन है, यहाँ से आप डायरेक्ट यूट्यूब पे भी अपलोड कर सकते हैं। आप डीवीडी बना सकते हैं या किसी आप अपने मोबाइल पे भी डायरेक्ट अपलोड कर सकते हैं। इसमें जैसे एप्पल का हो या एंड्रॉयड हो, गूगल पिक्सल हो, ये सब तरीका है यहाँ पे अपलोड करने का। तो इसमें कुछ सेटिंग्स दी गई हैं, आपकी क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, best, better, good, bit rate के बेस पे ही आपकी क्वालिटी डिसाइड होती है। तो ये मैं मोस्टली एट थाउजेंड या टेन थाउजेंड रखता हूँ। ये फ्रेम रेट आप देख लीजिए, जो जिस रेट पे आपने रिकॉर्ड किए वो उसी रेट पे इसको रखिए फ्रेम रेट। जैसे मैंने थर्टी पे रिकॉर्ड की थी तो मैं थर्टी पे ही अपना डाउनलोड करूँगा इसको। तो मैं ओके कर देता हूँ और एक्सपोर्ट ऑप्शन क्लिक कर देता हूँ।
तो दोस्तों, हमने आज इस वीडियो में सीखा Filmora tutorial कि हम कैसे इस सॉफ्टवेयर की मदद से video editing कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको ये tutorial वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और आज के बाद आप बड़ी आसानी से video editing कर सकेंगे। अगर अभी भी आपको कोई बात समझ नहीं आई, कोई पार्ट आपको एडिटिंग का समझ नहीं आया, तो मुझे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके मैसेज कीजिए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। आप मेरे को Instagram पे भी फॉलो कीजिएगा और वहां पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना, काफ़ी मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में। दोस्तों को आप अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्प हो, ताकि वो video editing करना सीख जाएं। तो अंत में दोस्तों, स्टे होम स्टे सेफ, वंदे मातरम, जय हिंद, टाटा।